नमस्कार, SBT News पर पेश है राजस्थान की बड़ी खबरें। राजस्थान के चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा ने बताया कि 1 जून सोमवार से राज्य का सबसे बड़ा सवाई मानसिंह अस्पताल नॉन कोविड हो जाएगा। कोविड मरीजों का इलाज आरयूएचएस में किया जाएगा। चिकित्सा मंत्री ने कहा कि शुरुआती दौर में कोरोना महामारी के प्रकोप को देखते हुए एसएमएस अस्पताल में कोविड से संक्रमितों के लिए ओपीडी, आईपीडी और इमरजेंसी चिकित्सा सुविधाएं शुरू की गई थी। अब 1 जून से यहां दी जाने वाली सभी सेवाएं राजस्थान स्वास्थ्य विज्ञान विश्वविद्यालय प्रतापनगर में स्थानांतरित की जा रही है। राजस्थान में कोरोना वायरस के संक्रमण के मामले लगातार बढ़ते जा रहे हैं। राजस्थान में रविवार को छिहत्तर नए कोरोना पॉजिटिव केस सामने आए हैं। इनमें जयपुर में 21, झालावाड़ में 14, भरतपुर में 12, झुंझुनू में 7, कोटा में 6, धौलपुर और राजसमंद में 5-5, अजमेर में 3, उदयपुर में 2 और टोंक में 1 संक्रमित मिला है। इसके बाद कुल संक्रमितों का आंकड़ा आठ हजार छह सौ तिरानवे पहुंच गया है। वहीं जयपुर में एक मौत भी दर्ज की गई है, जिसके बाद कुल मौतों की संख्या एक सौ चौरानवे तक पहुंच गई है। झालावाड़ क्षेत्र के पिपलिया खुर्द गांव में पानी भरने को लेकर दो महिलाओं में विवाद हो गया। झगड़े के दौरान महिलाएं पास में पलंग पर गिर पड़ी। इससे पलंग पर सो रही दो माह की बच्ची की दबने से मौत हो गई। पुलिस के अनुसार ग्रामीण प्रेम की पत्नी निर्मला और राजू की पत्नी वंदना के बीच सरकारी नल पर पानी भरने को लेकर शुक्रवार रात को आठ बजे विवाद हो गया था। दो माह की दुधमुंही बच्ची खाट पर सो रही थी। झगड़ते हुए महिलाएं पास में खाट पर सो रही बच्ची के ऊपर गिर गई। डॉक्टर ने परीक्षण कर बच्ची को मृत घोषित कर दिया। राजस्थान के चिकित्सा एवं स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर रघु शर्मा ने प्रदेशवासियों से तंबाकू, पान मसाला और अन्य व्यसनकारी पदार्थों का सेवन त्याग कर स्वस्थ जीवन चुनने की अपील की है। डॉक्टर शर्मा ने प्रदेशवासियों से स्वयं तंबाकू पदार्थों का सेवन छोड़ने के साथ ही अपने परिजनों, मित्रों और साथियों को भी तंबाकू एवं व्यसनकारी पदार्थों का सेवन नहीं करने के लिए प्रेरित करने का आग्रह किया है। उन्होंने कहा कि विशेषज्ञों के अनुसार तंबाकू सेवन से गंभीर रोग होने की संभावना के साथ ही शरीर की रोग प्रतिरोधक क्षमता में कमी आती है, जिससे कोरोना सहित अन्य संक्रमण होने की संभावना बढ़ सकती है। जयपुर में ज्योतिनगर इलाके में एक व्यक्ति का अंतिम संस्कार किया जा रहा था। चिता को अग्नि भी दे दी गई, लेकिन उसी समय पुलिस ने मौके पर पहुंचकर जलती चिता पर पानी डालकर अंतिम संस्कार रुकवा दिया। पुलिस ने शव को कब्जे में ले लिया और जयपुर के एसएमएस हॉस्पिटल लेकर पहुंची, जहां पर मृतक का कोरोना सैंपल लिया गया है और पुलिस की ओर से शव का पोस्टमार्टम करवाया जाएगा। प्राप्त जानकारी के अनुसार एक व्यक्ति की मौत के बाद परिजन आनन फानन में शव को शमशान घाट ले गए और वहां दाह संस्कार करवाया जा रहा था। इसी बीच मृतक के दोस्तों ने पुलिस को संदिग्ध मौत के बारे में सूचना दे दी। पुलिस ने अंतिम संस्कार रुकवा दिया और पुलिस शव को कब्जे में लेकर एसएमएस हॉस्पिटल पहुंची।
सिरोही जिले के आबू रोड में ट्रेन से गिरने से एक यात्री की मौत हो गई। इस यात्री का शव रिको औद्योगिक क्षेत्र के पास ट्रैक पर मिला। पुलिस ने शव को आबू रोड मोर्चरी में रखवाया है। अभी तक मृतक की शिनाख्त नहीं हो पाई है। उदयपुर जिले के प्रतापनगर थाना क्षेत्र में आज दो ट्रेलर के बीच भिड़ंत हो गई। भिड़ंत के बाद दोनों ही वाहनों में आग लग गई। इस घटना में एक ट्रेलर चालक की जिंदा जलने से मौत हो गई। उदयपुर जिले के सराड़ा में आज सड़क हादसे में एक बच्चे की मौत हो गई, जबकि तीन जने घायल हो गए। यह हादसा उस समय हुआ जब जयसमंद के नामला मोड़ पर एक कार अनियंत्रित होकर पेड़ से जा टकराई। हादसे में कार में सवार पति पत्नी और उनकी सात वर्षीय बेटी घायल हो गए। बच्चे को इलाज के लिए अस्पताल ले जाते समय रास्ते में उसने दम तोड़ दिया। चूरू जिले के रतनगढ़ में आपणी योजना के पम्प हाउस में आज आग लग गई। आग से करीब 10 लाख रुपए का नुकसान हुआ है। आग का कारण शॉर्ट सर्किट बताया जा रहा है। ये पम्प हाउस 1600 किलोवाट क्षमता का है। पम्प हाउस में आग से सुजानगढ़, बीदासर, छापर और पडिहारा आदि क्षेत्रों में पानी की सप्लाई प्रभावित होगी। प्रदेश के आबू रोड के निकट अमीरगढ़ चेकपोस्ट पर गुजरात एसओजी ने आज बड़ी मात्रा में अफीम बरामद की है। ये अफीम एक कार में राजस्थान से गुजरात लेकर जाई जा रही थी। एसओजी ने कार को रुकवाकर तलाशी ली तो उसमें से तीन किलो अफीम बरामद किया गया। कार में सवार दो आरोपियों को गिरफ्तार कर लिया गया है। ये दोनों जोधपुर के बताए जा रहे हैं।